नमस्कार, RS Annapurna Kitchen में आपका स्वागत है। आज हम करवा चौथ स्पेशल सरगी बनाएंगे। आज हम Meethi Mathri बनाएंगे। तो चलिए बनाते हैं। हमने यहाँ एक कप मैदा ले लिया है। अब हम इसमें दो चम्मच मेल्ट किया हुआ घी डाल लेंगे और इसे हमें अच्छे से मिक्स कर लेना है। तीन से चार मिनट तक हम इसे इस तरह मिलाएंगे और हाथ से थोड़ा रगड़ते हुए इसे मिक्स करेंगे। देखिए मैदे का भी रंग अब थोड़ा चेंज हो चुका है। तो इसे अब हम इस तरह हाथ में उठाएंगे। देखिए इस तरह ये लड्डू की तरह बनता है। तो हमारा मोयम ठीक है। अगर आपका नहीं बनता है तो आप उसमें दो तीन चम्मच और घी डाल दीजिएगा। फिर हम थोड़ा-थोड़ा पानी डालते हुए इसे गूँथ लेंगे। हमें जिस तरह पूड़ी का डो तैयार करते हैं उसी तरह हमें डो तैयार कर लेना है। देखिए ये डो तैयार हो गया है। अब हम इसे ढककर दस मिनट के लिए रख देते हैं। तब तक हम चाशनी बनाकर तैयार करेंगे। हमने यहाँ एक कप मैदा लिया है, तो उसके लिए एक कप शक्कर लेंगे और एक कप पानी डाल देते हैं उसमें और इसे मिक्स कर देंगे। इसे चलाते हुए हमें पकाना है। हमें बिल्कुल गाढ़ी चाशनी बनानी है। देखिए शक्कर भी मेल्ट हो चुका है। इसमें उबाल आना शुरू हो गया है। हम दो इलायची तोड़कर इस तरह डाल देते हैं। आप चाहे तो इलायची पाउडर भी डाल सकते हैं। हमें एकदम गाढ़ी चाशनी बनाकर तैयार कर लेनी है। देखिए चाशनी भी अब गाढ़ी हो चुकी है। हमें अब इसमें एक तार की चाशनी बनना शुरू हो गया है। एक तार का हमें पूरा बनाना नहीं है, बस एक तार बनना शुरू हुआ है तब हम गैस बंद कर देंगे और इसे एक साइड में रख लेते हैं। और दूसरी तरफ हम मठरी बनाकर तैयार करेंगे। हम इसे फिर से हाथ से इस तरह मसलते हुए सॉफ्ट कर लेते हैं और इसकी लोइयां बना लेते हैं। आप चाहे तो छोटी-छोटी लोइयां बना के आप इसको पूरी जैसा बना सकते हैं, या फिर इस तरह बड़ी लोई लेकर इसका एक रोटी बेलें और उसे किसी ग्लास, कटर या फिर कटोरी से काट के इस तरह करने से एक शेप में मठरी बनकर तैयार होती है। इसे ज़्यादा पतला भी नहीं बेलना है और ना ही मोटा। देखिए इतना ही हमें मोटा बनाना है। और हम इसे काट लेते हैं, इस तरह एक शेप में काट लेंगे।
इसी तरह हम सभी मठरी बनाकर तैयार करेंगे। और जो मैदा हमने काट के निकाला है, उसे फिर से हाथ से चिकना करके फिर से रोटी बनाएँगे और उसकी भी हम मठरी बनाकर तैयार कर लेंगे।
मठरी का डो तैयार करते समय ध्यान रखें कि ज़्यादा टाइट ना करें। मठरी चाशनी को अच्छे से सोखेगी नहीं।
देखिए, सभी मठरी तैयार है। अब हम इसमें फोक की सहायता से होल कर देंगे ताकि हमारी जो मठरी है तेल में फूले नहीं और क्रिस्पी तैयार हो। फोक से हमें बिल्कुल अच्छे से दबा के होल करना है ताकि इसमें दोनों साइड से होल हो जाए। आप चाहे तो इसे पलट के दूसरे साइड से भी होल कर सकते हैं। तेल गर्म हो चुका है। तेल को हमें मीडियम ही गर्म करना है, ज़्यादा तेज़ गर्म नहीं करना है। और गैस का फ्लेम लो टू मीडियम के बीच में रखें और इसे हमें उलट पलट के ऐसा गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई कर लेना है। इसे ज़्यादा लाल नहीं करना है, हल्का सा जब ये गोल्डन ब्राउन हो जाए तब उसे निकाल लेना है फ्राई करके। इधर चाशनी भी हमने तैयार करके रखी है तो चाशनी भी हमारी हल्की गर्म है। फिर हम इसमें एक एक करके मठरी डाल देते हैं।
इसे अच्छे से हम मिक्स कर देते हैं ताकि सभी मठरी के ऊपर में चाशनी अच्छे से लग जाए। अब हम इस पर ग्रेट किए हुआ नारियल डाल देते हैं।
इसे डालने से ये मठरी और भी टेस्टी हो जाएगी। इसे हमें पाँच मिनट तक इसी में छोड़ देना है चाशनी में ही,
ताकि मठरी चाशनी को अच्छे से सोख ले। पाँच मिनट के बाद इसे निकाल देना है। देखिए, बहुत टेस्टी हमारी मठरी बनकर तैयार हुई है। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन ज़रूर दबाएँ ताकि नई वीडियो आप तक पहुँच सके। धन्यवाद।